और आइए बात करते हैं startup महाकुंभ की। भारत के startup को ग्लोबल उड़ान देने के लिए नई दिल्ली के भारत मंडपम में देश का सबसे बड़ा startup महाकुंभ का आयोजन किया गया। लक्ष्य है भारत के startup इकोसिस्टम को तीसरे नंबर से पहले नंबर पर लाने का। बड़ी खबर यह है कि अब भारत डीप टेक सेक्टर के लिए नई startup पॉलिसी लेकर आ रहा है और हमारे संवाददाता अजय मिश्र की स्पेशल रिपोर्ट देखिए।
नई दिल्ली के भारत मंडपम में सज चुका है भारत का पहला startup महाकुंभ दो हज़ार चौबीस। पचास हजार से ज्यादा बिजनेस डेलीगेट्स, देश और विदेश के एक हजार से ज्यादा निवेशक, एक हजार से ज्यादा startup एग्जीबिटर्स, पाँच सौ से ज्यादा इंक्यूबेटर्स। स्वागत है आप सभी का दुनिया के तीसरे सबसे बड़े startup इकोसिस्टम में। ए आई और SaaS, agritech, climate tech, deep tech और बायोफार्मा समेत दस फोकस सेक्टर्स। अठारह से बीस मार्च के बीच startup महाकुंभ में भारत के समाधानों को दुनिया तक पहुंचाते नजर आएंगे।
All of you must actually first become an A I company. First become an A I company and then do everything else. Re- reverse, re-engineer, completely become an A I company. That will make you transform. So, ladies and gentlemen, this is a once-in-a-lifetime opportunity. This is a, this Mahakumbh, to my mind, is a great, great event. It really brings a once-in-a-lifetime opportunity for India.
Startup India की शुरुआत के बाद सिडबी के माध्यम से दस हजार करोड़ रुपए के फंड ऑफ फंड्स के माध्यम से startups को छप्पन हजार करोड़ रुपए की फंडिंग की गई। सम्मेलन के उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय में सचिव आर के सिंह ने कहा कि भारत डीप टेक के लिए नई पॉलिसी जल्द ही जारी करेगा।
Government of India is in the process of creating a separate, dedicated uh, startup, uh, deep tech startup policy. The, the, the policy paper is now in the final stages of discussion, of, of interministerial uh, discussions, and we hope to bring it forward soon. And after that, we will hopefully move towards creating a dedicated uh, fund, a fund of funds again, since government wants to do it in, in an arm's length manner. We don't want to sort of start picking winners and losers in business, which is why we created this uh, concept of, uh, of A I Fs and uh, fund of funds.
Bharat के startup इकोसिस्टम में अब तक एक सौ चालीस बिलियन डॉलर से ज्यादा का निवेश हो चुका है। एक लाख तीस हजार से ज्यादा startup कंपनियां अलग अलग समस्याओं के समाधान पर काम कर रही हैं। startup महाकुंभ से भारत के startup इकोसिस्टम को ग्लोबल स्तर पर ले जाने की तैयारी है। आगे चल के startup महाकुंभ हर साल आयोजित किया जा सकता है। साल दो हज़ार चौबीस में startup इकोसिस्टम में फंडिंग बेहतर होने की उम्मीद जताई जा रही है। महाकुंभ में पांच हजार से ज्यादा नए startup उद्यमी तैयार होने की उम्मीद है। साल दो हज़ार तेईस में startups की फंडिंग सात सालों में सबसे निचले स्तर पर पहुंच गई। दो हज़ार बाईस में पच्चीस अरब डॉलर के मुकाबले दो हज़ार तेईस में सिर्फ सात बिलियन डॉलर का निवेश आया। साल दो हज़ार चौबीस में माना जा रहा है कि एक बार फिर से startups में निवेश के सुनहरे दिन वापस आएंगे।
उद्योग परिसंघ, ASSOCHAM, NASSCOM, Bootstrap Foundation, TiE और आई वी सी ए के सहयोग से वाणिज्य मंत्रालय ने इस महाकुंभ की शुरुआत की है, जो देश के startup इकोसिस्टम को ग्लोबल उड़ान देने जा रहा है। साल दो हज़ार सोलह में जो एक छोटी सी शुरुआत हुई थी startup india अभियान के जरिए, आज वो एक क्रांति बन चुकी है। विकसित भारत में अपना योगदान देने के लिए startup india अपने तौर पर तैयार खड़ा दिखाई देता है। startup महाकुंभ से इस अभियान को और भी तेजी मिलने की उम्मीद है और उम्मीद ये की जा रही है कि साल दो हज़ार चौबीस भारत के startup इकोसिस्टम के लिए बहुत बड़ा वरदान साबित होने जा रहा है। कैमरामैन गौरव गिरी के साथ अजय मिश्र, D D news, Bharat Mandapam, New Delhi.
तो नए भारत का सपना साकार कर रहा है ये startup महाकुंभ।